Myself Doctor Mamta Sharma, Associate Professor Political Science, Government College Behror. विद्यार्थियों B.A. Part-III के first paper representative western political thinker के इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। जैसा कि आप सभी को विदित है कि हम पूर्व के वीडियोस में भी बेंथम के थ्योरी के बारे में समझ रहे हैं। आज के इस वीडियो में भी हम उसी कंटिन्यूटी में बात करेंगे कि बेंथम एज अ रिफॉर्मर, कि बेंथम को हम एक महान समाज सुधारक या महान सुधारक क्यों कहते हैं। चूँकि बेंथम एक महान सुधारवादी विचारक था, वह एक विधि सुधारक था, न कि एक राजनीतिक दार्शनिक। पॉलक ने इस संबंध में कहा है कि 19वीं शताब्दी में आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और वैधानिक जितने भी सुधार हुए हैं उनमें से शायद ही ऐसा कोई सुधार हो जिस पर कि बेंथम का प्रभाव ना पड़ा हो। मतलब बेंथम ने बहुत सारे सुधारों की इसके अंतर्गत सिफारिश की है। मतलब बेंथम द्वारा प्रतिपादित प्रमुख सुधारों में हम निम्न सुधारों की बात करेंगे। Firstly we talk about the reform in government system. शासन प्रणाली में सुधार की बात उन्होंने की। राजनीतिक विचारों की दृष्टि से बेंथम जनतंत्रवादी था और उपयोगिता के सिद्धांत अनुसार लोक सत्ता और जनतंत्र ही उपयोगी सिद्ध होते हैं। जनतंत्र में ही सबकी स्वार्थ सिद्धि का सिद्धांत लागू हो सकता है और राजतंत्र इस दृष्टि से उपयोगी सिद्ध नहीं हो सकता। इसी प्रकार उपयोगितावादी सिद्धांत के अनुसार अल्पतंत्र भी ठीक नहीं बैठता। वास्तव में जनतंत्र ही अधिकतम लोगों के लिए अधिकतम सुख का साधन बन सकता है और अपने समकालीन विचारकों की भांति ब्रिटिश शासन प्रणाली की अत्यधिक प्रशंसा करने के बजाय बेंथम ने दृढ़ता और ईमानदारी के साथ उनकी आलोचना भी की है। संक्षेप में कहेंगे कि बेंथम का स्पष्ट मत था कि वयस्क मताधिकार द्वारा प्रतिनिधियों के ऊपर अधिकाधिक जन नियंत्रण बना रहेगा और वार्षिक संसदीय चुनावों की व्यवस्था द्वारा यह निर्णय और अधिक प्रभावित होगा और साथ ही प्रतिनिधियों को जनहित में निर्मित कार्य करने की प्रेरणा भी उत्पन्न होगी। Secondly he talks about the law reforms. चूँकि बेंथम एक महान विधि सुधारक था, इसलिए अपनी पुस्तक principle of morals and legislative के अंतर्गत उन्होंने विधि निर्माण और विधि सुधार के अंतर्गत उन्होंने विभिन्न देशों के राजनेता को व्यावहारिक पथ प्रदर्शन के लिए उनकी ओर देखने की बात कही और बेंथम के अनुसार विधि निर्माण का उद्देश्य है आजीविका, पर्याप्तता, समानता और सुरक्षा। सामान्य अर्थों में जनता का हित करना ही या जनता का हित संवर्धन ही विधि का उद्देश्य है। बेंथम का मानना है कि यदि विधियों का पालन करना है तो यह आवश्यक है कि विधि को जनता का समर्थन भी प्राप्त हो। संक्षेप में बेंथम ने तत्कालीन विधियों की ओर उन विधियों को लागू करने की व्यवस्था की की भी आलोचना की है, पर उन्होंने केवल विध्वंसात्मक आलोचना नहीं नहीं की, बल्कि उनका उद्देश्य मौलिक रूप से रचनात्मक था और आलोचना तो इस लक्ष्य की प्राप्ति का एक साधन थी। तत्पश्चात Bentham reform in judicial system की बात करते हैं। जुडिशियल सिस्टम के अंतर्गत इंग्लैंड की तत्कालीन न्याय व्यवस्था भी अत्यंत दोषपूर्ण थी, जिनका, जिनकी की बेंथम ने कई बार आलोचना की। उनके अनुसार वहाँ की न्याय व्यवस्था अत्यंत जटिल एवं अनिश्चित थी। उसने, उन्होंने पाया कि न्यायाधीश जिन विलंबकारी तरीकों का उपयोग करते हैं, उनसे मुकदमों से संबंधित पक्षों का खर्च अनावश्यक रूप से बढ़ जाता है और कानून की प्राविधिकता के कारण न्याय भी नहीं हो पाता। अतः न्याय व्यवस्था में होने वाले अनावश्यक खर्च, अनावश्यक देरी और अव्यवस्था और दुश्चिंता के कारण बेंथम ने अंग्रेजी न्याय प्रणाली के बारे में लिखा है कि इस देश में न्याय बेचा जाता है, बहुत महँगा बेचा जाता है और वह व्यक्ति जो इसका दाम नहीं चुका पाता वह न्याय से वंचित रह जाता है। इस तरह से बेंथम ने एक एक रिफॉर्मर के रूप में इन क्षेत्रों में सुधार की बात की। तत्पश्चात हम बात करेंगे पनिशमेंट एंड प्रिजनर रिफॉर्म्स, दंड व्यवस्था एवं जेल सुधार। बेंथम के काल में फैक्ट्री कानून बहुत अधिक कठोर था। छोटे छोटे अपराधों के लिए <clears throat> मृत्युदंड की सजा दी जाती थी। अतः बेंथम ने इसका विरोध किया। उनका मानना था कि फौजदारी कानून मनुष्य के कारण है और अपराध से अधिक कभी भी दंड नहीं दिया जाना चाहिए। अपराध का निर्णय आनंद और पीड़ा के मापदंड से करना चाहिए। उनका कहना था कि दंड स्वयं एक बुराई है और पीड़ा का कारण है। अतः बेंथम ने दंड देते समय चार बातों को ध्यान रखने की बात की। फर्स्टली, अपराध किस प्रकार का है। नंबर टू, परिस्थितियाँ जिनमें अपराध किया जाता है। नंबर थ्री, अपराधों का उद्देश्य क्या है। और फोर्थली, अपराध से किस प्रकार से व्यक्ति को हानि पहुँचती है। अतः बेंथम के अनुसार दंड निष्पक्ष होना चाहिए और उनके द्वारा अपराधियों को चेतावनी मिलनी चाहिए, अर्थात दंड को सार्वजनिक रूप से दिया जाना वह क्षमा के विरुद्ध था। यद्यपि बेंथम द्वारा दिए गए सुझावों को उनके जीवन काल में कार्यान्वित नहीं किया जा सका, फिर भी उनके समय में अब तक के कारागारों तथा अनुक्तालयों के में व्यापक सुधार किए और औद्योगिक विद्यालयों और सुधारशालाओं की भी स्थापना हुई।
तत्पश्चात स्कीम फॉर एजुकेशन की बात करेंगे कि विधियों, दंड व्यवस्था तथा राज्य के विधान आदि के लिए ही बेंथम ने सुधारवादी योजनाएँ नहीं बनाई, बल्कि शिक्षा के क्षेत्र में भी उन्होंने सुधारवादी योजनाएँ बनाई और मानव जाति का सुधार करने के लिए शिक्षा को शक, की शक्ति पर बेंथम को अटल विश्वास था। उन्होंने दो दो प्रकार की शिक्षाओं की बात की, एक गरीब अनाथ बच्चों के लिए और दूसरे मध्य वर्ग और उच्च वर्ग के बालकों के लिए। बेंथम के समय तक सर्वसाधारण की शिक्षा की अवहेलना की जाती थी, लेकिन बेंथम ने सर्वप्रथम जनसाधारण की शिक्षा पर ज़ोर दिया और राज्य द्वारा शिक्षा दी जाने की बात भी इसके अंतर्गत कही। तत्पश्चात हम इकोनॉमिक आइडियाज़ की बात करेंगे। आर्थिक विचारों की दृष्टि से बेंथम एडम स्मिथ का अनुयायी था, किंतु अनेक बातों पर उनका एडम स्मिथ से मतभेद भी था। वह इस बात से सहमत थे कि सरकार की मांग और पूर्ति के नियम में यथासंभव कम से कम हस्तक्षेप करना चाहिए और वह अवैध अबाध व्यापार का कट्टर समर्थक था और उन्हें अनियंत्रित प्रतियोगिता की प्रशंसा की और एकाधिकार तथा अधिक जो अधिकार प्रदान किए जाते थे उनका विरोध किया। तत्पश्चात हम देखेंगे contribution of Bentham's in the history of political philosophy कि राजनीति दर्शन के इतिहास में बेंथम का क्या योगदान है। इसके अंतर्गत हम देखेंगे कि राजनीति दर्शन के इतिहास में बेंथम का विशेष स्थान है। उनके दर्शन में मौलिकता के बारे में संदेह संदेह किया जा सकता है, किंतु इस बात से स्वीकार नहीं किया जा सकता कि उन्होंने अपने उपयोगितावादी सिद्धांत एवं सुधारवादी योजनाओं के माध्यम से अपने युग की राजनीति को नई दिशा प्रदान की। इसके अंतर्गत हम निम्न बातों को देखेंगे। फर्स्टली कि उपयोगितावादी सिद्धांत को दार्शनिक आधार प्रदान करना। कि उपयोगितावादी सिद्धांत को दार्शनिक सांचे में डालकर उसे वैज्ञानिक रूप प्रदान करने का श्रेय बेंथम को ही है। यद्यपि बेंथम ने उपयोगितावाद के मूल सिद्धांत ह्यूम, प्रिस्टले आदि से ग्रहण किया, किंतु इसे व्यवस्थित रूप देने और राजनीति क्षेत्र में लागू करने का श्रेय बेंथम को ही है। सेकेंडली, राज्य और शासन के कल्याणकारी लक्ष्य की घोषणा। बेंथम के राजदर्शन का मूल सूत्र था अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख का सिद्धांत, और इस सिद्धांत को दृष्टि में रखते हुए उन्हें स्पष्ट रूप से प्रतिपादित किया कि राज्य को प्रत्येक कार्य इसी आधार को ध्यान में रखकर करना चाहिए। अतः राज्य एवं शासन के कार्यों का यही सिद्धांत एकमात्र कसौटी है, इसके अतिरिक्त राज्य का और कोई भिन्न नैतिक आदर्श नहीं हो सकता। थर्डली, शासन एक संवैधानिक व्यवस्था में सुधार है। बेंथम ने शासितों के सम्मुख शासकों को उत्तरदायी बनाने के लिए कई सुधार प्रस्तावित किए, जैसे सार्वभौमिक मताधिकार और इसी के अंतर्गत प्रतिनिधियों को वापस बुलाने का अधिकार, अधिकारियों कर्मचारियों को न्यायिक उत्तरदायित्व, संसद का वार्षिक पुनर्चुनाव आदि। फोर्थली, रूढ़िवादी संकल्पना कल्पनाओं पर प्रहार करना।
रूढ़िवादी संवैधानिक विधिक संकल्पनाओं को भी बेंथम ने उतना ही तीव्र प्रहार किया कि अमूल जनवादी विचारों पर। उन्होंने सामाजिक संहिता और प्राकृतिक अधिकार की ब्लैक स्टोन द्वारा प्रस्तुत रूढ़िवादी परिभाषाओं की सत्ताओं के पृथक्करण सिद्धांत के ब्रिटिश रूपांतरण तथा मिश्रित पद्धति के नाते ब्रिटिश शासन पद्धति के धर्मशास्त्रीयकरण और औचित्यकरण की भी आलोचना की। फिफ्थली उन्होंने न्यायिक प्रक्रिया में सुधार के मार्ग को प्रशस्त किया। सिक्सली उन्होंने कानूनों का कॉडिफिकेशन किया, जिसे संहिताकरण कहते हैं, कि कानूनों के संहिताकरण पर बेंथम द्वारा बल दिए जाने के कारण ही उन्नीसवीं शताब्दी में अनेक देशों में कानूनी संहिताएँ बनाई गई और बेंथम ने अनेक देशों की कानूनी संहिताओं में संशोधन में योगदान दिया। तत्पश्चात हम देखेंगे राजनीति विज्ञान में अनुसंधान और शोध की प्रवृत्तियों को भी उन्होंने प्रोत्साहित किया। तत्पश्चात सामाजिक विधि शास्त्र के भी चूँकि जन्मदाता हैं और नाइन्थ विधि में प्रत्यक्षवादी सिद्धांत का प्रवर्तक उनको कहा गया है, क्योंकि बेंथम की विधि के न्यायशास्त्रीय प्रत्यक्षवादी सिद्धांत का प्रवर्तक भी माना जाता है, जिन्होंने इस सिद्धांत को आगे के विकास कर होफेल्ड और कैल्सन के विचारों सहित पूर्वानुमान लगा लिया और विधि का न्यायशास्त्रीय प्रत्यक्षवादी सिद्धांत सोवियत संघ में भी बेंथम के उपयोगितावादी सिद्धांत बहुत अधिक प्रभावित हुआ था। अंत में हम देखेंगे लोकतंत्र के आधार स्तंभ को भी इन्होंने सुदृढ़ किया। इस तरह से हम देखते हैं कि बेंथम के विचारों की कई आधारों पर आलोचना भी की जाती है। आलोचकों के अनुसार उनके विचारों में मौलिकता का भाव है, उनका सुखवादी मापक दंड त्रुटिपूर्ण है, वह मूलतः राजनीतिक चिंतन न होकर उनको सुधारक मानते हैं और उसमें स्वतंत्रता और समानता को उचित महत्व प्रदान नहीं दिया गया। तत्पश्चात अंत में हम कहेंगे कि संक्षेप में कि बेंथम एक लगनशील सुधारक थे, जिनके सुधार निश्चित ही सदा अपने समय में बहुत आगे थे। ए, एक विचारों का स्रोत था जिसका उपयोग आने वाली पीढ़ियों ने किया। अतः बेंथम के विचारों का प्रभाव न केवल व्यवहारिक राजनीति बल्कि शासन एवं कानूनी सुधारों पर भी बहुत अधिक पड़ा। इस तरह से हम देखते हैं कि बेंथम जो हैं वो एक राजनीति दर्शन में उनको हम एक महान सुधारक के रूप में पहचानते हैं, न कि एक राजनीतिक दार्शनिक के रूप में। इस तरह से हमने बेंथम के विचारों को समझा। आज के वीडियो में हम इतना ही देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट थिंकर को लेंगे। धन्यवाद।